Hi guys, welcome back to the channel. एक और video में मैं गुरनाम आपका स्वागत करता हूं और मेरे channel my country my cars को सपोर्ट करने के लिए धन्यवाद। सो दोस्तों, आपकी गाड़ी में कौन सा इंजन है, turbo engine या normal engine? चलिए, normal engine है तो आपने turbo engine के बारे में तो सुना होगा। तो turbo engine क्या होता है, उसका प्रिंसिपल, वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, सो, वही बेसिकली इस video में आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सो, जो normal engine होता है उसको हम नॉर्मली एसिपरेटेड engine कहते हैं, जिसमें हम जो फ्यूल में फ्यूल मिक्सचर जो हम डालते हैं उसमें कोई भी हमें एक्सटर्नल सोर्स नहीं लगाना पड़ता या बाहरी कोई फोर्स नहीं लगानी पड़ती। जो उसमें ऑक्सीजन जाती है वो ऑटोमेटिकली एनवायरनमेंट से इंजन ले लेता है, उसको नॉर्मल एसिपरेटेड engine कहते हैं। सो नॉर्मल एसिपरेटेड engine, जो आम इंजन सब गाड़ियों में लगे हुए हैं वो सारे नॉर्मल एसिपरेटेड engine होते हैं। अब बारी आती है कि इंजन वर्किंग कैसे करता है। सो normal engine और turbocharger, turbo engine में क्या डिफरेंस होता है उसको अच्छे से समझने के लिए आप पहले और normal engine की जो वर्किंग होती है उसको समझना ज़रूरी है। सो normal engine में बेसिकली फोर स्ट्रोक होते हैं, intake stroke, compression stroke, power stroke, then exhaust stroke. So इस एनिमेशन के थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये वर्किंग कैसे करता है।
सो, इस एनिमेशन के थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे फोर स्ट्रोक साइकिल जो है, इंजन साइकिल, वो कंप्लीट होता है। अभी आप देख रहे होंगे कि सिलेंडर का जो पिस्टन है वो टीडीसी से बीडीसी की ओर जा रहा है। अगर सरल शब्दों में मैं कहूँ तो ऊपर की नीचे से नीचे की ओर आ रहा है। तो इसमें फ्यूल और एयर का मिक्सचर आ रहा है। अब ये ऊपर सेकंड स्ट्रोक है जो इसको प्रेस कर रहा है, और थर्ड स्ट्रोक में हम स्पार्क प्लग के ज़रिए इसमें एक इग्निशन देते हैं जिससे ब्लास्ट होता है, और ये ब्लास्ट जो है पिस्टन को नीचे को नीचे की ओर ज़ोर से धकेलता है, जिससे क्रैंकशाफ्ट घूमती है और इंजन को जो है ड्राइव मिलती है। फोर्थ स्ट्रोक में जो है एग्जॉस्ट वाल्व खुल जाता है और जो अंदर प्रोड्यूस हुई गैसेस वगैरह हैं वो बाहर चली जाती हैं। सो ये है टोटल साइकिल जो फोर स्ट्रोक इंजन का रहता है। आप एक बार दोबारा देख लीजिए।
सो ये था normal engine. Normal engine में क्या होता है, इसको इसीलिए normal engine या naturally aspirtaed engine इसीलिए कहा जाता है। जो इसमें एयर जाती है वो अपने आप जा रही है, नेचुरल सोर्स से जा रही है, उसको भेजने के लिए हम कुछ नहीं लगा रहे हैं। अब इस इन इंजन्स में क्या होता है कि जो एनर्जी इसमें फ्यूल जो कंज्यूम हो रहा है वो पूरी तरह से कंज्यूम नहीं हो पाता, उसमें कुछ एनर्जी जो है वो बच जाती है, तो उस बची हुई एनर्जी को ही यूज़ करता है टर्बो। turbocharger को अगर हम सिंपल शब्दों में, अगर इसका पूरा डिटेल में अगर आपको जानना है तो उसका पूरा एक वीडियो बन सकता है, बट मैं आपको इजीली सरल तरीके से समझाने के लिए बताऊंगा कि इसमें मेनली तीन कंपोनेंट होते हैं।
सो, अभी मैंने वीडियो में इंजन की वर्किंग बताई तो उसको बताने का पर्पस यही था कि आप इसको अच्छे से कोरिलेट कर पाओ। सो, जैसा कि आप इस पिक में देख रहे हो कि
turbocharger को जो है एग्जॉस्ट पॉइंट पे कनेक्ट किया गया है और एग्जॉस्ट की जो गैसेस हैं वो नंबर वन, जैसा कि आप turbocharger का कंपोनेंट देख रहे हैं जिसको टरबाइन ब्लेड कहते हैं, उसके थ्रू गुजरता है और इसको बहुत स्पीड से रोटेट करता है। इनके आरपीएम बहुत हाई हाई रहते हैं। और सेम शाफ्ट के साथ सेकंड नंबर पे आप देख रहे हो कंप्रेशन ब्लेड। सो इन दोनों का कॉम्बिनेशन इस प्रकार से डिज़ाइन किया होता है कि जो बची हुई गैसेस और एनर्जी है उसी को ओनली ये फ़िल्टर करके सिलेंडर नंबर तीन में भेज के फिर इसको दोबारा इनलेट स्ट्रोक के लिए यूज़ किया जाता है। सो बेसिकली जिसका बड़ा बेनिफिट यही रहता है कि इंजन जो है काफ़ी एफिशिएंट हो जाता है, काफ़ी अच्छी पावर प्रोड्यूस करता है। देखिए, अगर मैं सरल शब्दों में बताऊं तो फ्यूल को जलाने के बाद उसमें जो थोड़ा बहुत फ्यूल बच जाता है उसी को दोबारा से बर्न किया जाता है। सो यही बेसिकली उसका मेन वर्किंग होता है,
ताकि फ्यूल को बर्न करके एफिशिएंटली वर्क करके फुल एनर्जी उससे निकाल ली जाए। सो, एक और लाइव एग्जांपल है मेरे पास, गन्ने की मशीन तो आपने देखी ही होगी। तो जब उसमें गन्ना जूस के लिए हम एक बार डालते हैं तो उसमें कुछ बच जाता है जूस या रस, सो उसको हम दोबारा हाथ से डालते हैं और ताकि उसका जो बचा हुआ जूस है वो भी हम निकाल लें। तो जो हाथ से डालने वाली प्रक्रिया है वही गाड़ी में जो है turbocharger कर रहा है। I hope आप अब अंडरस्टैंड कर गए होंगे।
एग्जाम्पल अच्छा लगा तो कमेंट ज़रूर करें। सो turbo engine में बेसिकली हम जो है एक फोर्सफुली उसको आ, फ्यूल का मिक्सचर दे रहे हैं, तो नेचुरल नेचुरली वो इंजन जो है वो ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करेगा। अब बात आ जाती है ड्यूरेबिलिटी की। तो ड्यूरेबिलिटी में जो naturally aspirtaed engine होते हैं वो ऑफ कोर्स उनकी जो लाइफ होती है वो turbo engine से ज़्यादा होती है, क्योंकि turbo engine ये बात तो सही है कि वो पावर ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा। अगर आप सेम सीसी के दो इंजन ले लोगे तो सेम फ्यूल कैपेसिटी या फ्यूल क्वांटिटी के साथ जो turbo engine है वो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि उसमें जो गैसेस या जो एनर्जी बच जाती है normal engine में, turbo engine में वो बिल्कुल नहीं बचती।
सो डेफिनेटली turbo engine जो है वो पावर ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा, बट ड्यूरेबिलिटी के मामले में अगर हम देखें तो उसमें अगर पावर वो ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है तो उसमें बियर एंड टेयर भी ज़्यादा है। सो हम कह सकते हैं कि जो normal engine है उसकी लाइफ जो है वो turbo engine से ज़्यादा रहने वाली है। आपने सुना होगा कि, आ, टोयोटा के इंजन जो हैं वो 5 लाख किलोमीटर चल गए, 6 लाख किलोमीटर चल गए। सो उन सभी गाड़ियों में जो हैं वो नॉर्मल एस्पिरेटेड इंजन ही लगे हुए हैं। सो ये था मेरा आज का वीडियो। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर दीजिए, मैं आपको आंसर उसका दे दूंगा। और हाँ, अगर मेरे बाकी के videos आपने देखने हैं तो सबका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सो एक बार विज़िट कीजिए मेरे चैनल पर और have a look all the videos and like, share, support. Thank you very much. Thanks for the supporting.